Hello students, हम लोग BPSC 70 के लिए स्पेशल करंट अफेयर्स सेशन लेके आए हैं और इसको अभी कंटिन्यू रखा जाएगा, जिसमें इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स MCQ के फॉर्म में आपको करवाया जाएगा। ये सिर्फ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स ही होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो MCQ के अंदर करंट अफेयर्स करवाया जाएगा उसको हम लोग एक्सप्लेन भी कर देंगे। साथ में आप लोगों के मन में रहता है कि जो MCQ हो वो आंसर के साथ मिल जाए, तो उसको भी ऐप पे अपलोड कर दिया जाएगा। जैसे कि इसको आप देख रहे हो, इसका PDF already upload कर दिया गया है। तो आप जाएंगे फ्री कोर्सेज में, करंट अफेयर्स में, वहां पे आपको दिख जाएगा, यूट्यूब लगा दिया गया है ताकि यही वाला PDF आपको मिल जाए। इसके अंदर बिहार स्पेशल नहीं होगा, ये सिर्फ मतलब अभी जो कर रहे हैं ना वो नेशनल इंटरनेशनल है, इसी सीक्वेंस को हम लोग आगे कंटिन्यू रखेंगे। हाल ही में किस राज्य के द्वारा सरकारी दस्तावेज में मां का नाम अनिवार्य किया गया है? मदर का नाम, मां का नाम अनिवार्य किया गया है। महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश या गोवा? मां का नाम सरकारी दस्तावेज में लिखना पड़ेगा। आंसर इसका होगा ए, यानी महाराष्ट्र किया है। अब एक्सप्लेनेशन क्या है इसका कि महाराष्ट्र सरकार ने एक डेट तय किया है और वो है 1 मई 2024, यानी 1 मई 2024 से लागू किया गया है। 1 मई 2024 या उसके बाद जो भी बच्चे पैदा होंगे तो उसमें जो भी आवेदक होके उनका नाम, उनकी मां का नाम और उनका पिता का नाम होगा। ठीक है, तो पहले उसका नाम, फिर मां का नाम, फिर पिता का नाम, फिर जाके सरनेम होगा। ये प्रोसेस होगा। और अगर इसी में जो मैरिड वुमेन है उनके लिए महिला के नाम के बाद पति का नाम पहला नाम, ठीक है, यानी पहले महिला का नाम होगा फिर उसके बाद उनके हस्बैंड का नाम होगा। तो ये प्रोसेस पूरा करना होगा। हाँ, ये अलग बात है कि जो ऑर्फन है यानी जो अनाथ हैं उन पे ये लागू नहीं होगा। तो ये दरअसल महिलाओं को वेटेज दिलवाने के लिए सोसाइटी में ये एक कदम सरकार के द्वारा उठाया गया है। निर्वाचन आयोग के द्वारा कितने दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा दिया गया है? कितने दल को? 4, 11, 5, 6। I think आप लोग इस आंसर से वाकिफ होंगे। आंसर is D, 6 को किया गया है। इन 6 में आम आदमी पार्टी अभी लेटेस्ट है, यानी आप जो है वो लेटेस्ट है। उसके बाद बसपा, भाजपा तो है ही है, कांग्रेस, एक कांग्रेस है, ठीक है। इसके बाद CPI जो M है वो है, ध्यान रखना, और NPP जिसको हाल ही में दर्जा मिला है, ठीक है।
तो इस तरह से आम आदमी पार्टी, एक तो भाजपा, कांग्रेस, बसपा, आम आदमी पार्टी, सीपीआईएम और एनपीपी। तो एनपीपी बहुत जल्दी नेशनल पार्टी का दर्जा लेने वाली पार्टी बन गई है और नॉर्थ ईस्ट की यानी नॉर्थ ईस्ट की तरफ की ये पहली पार्टी बनी है जिसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिला है। अब फैक्ट ये है यहाँ पे कि नेशनल पार्टी का दर्जा किस ग्राउंड पे मिलता है। देखो, सबसे पहले जो नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है वो इलेक्शन कमीशन के द्वारा दिया जाता है और इसके लिए प्रोसेस है कि पार्टी कम से कम तीन, अधिक कुछ भी, कम से कम तीन अलग अलग राज्यों में लोकसभा की 2% सीट जीत जाए तब भी उनको दे दिया जाएगा, या लोकसभा या विधानसभा के चुनाव में पार्टी 4 लोकसभा की सीट के अलावा 4 राज्यों में वैलिड वोट का, क्या है वैलिड यानी जो वैध मत है उसका 6% वोट मिल जाए तब भी उनको दिया जाएगा। और नहीं तो एक और प्रोसेस कर दिया गया है जो आसान कर दिया गया है, 4 या अधिक राज्यों में यदि स्टेट पार्टी का यानी राज्य पार्टी का दर्जा मिल जाता है तब भी उनको नेशनल पार्टी का दर्जा दे दिया जाएगा। अब यहां पे कुछ फैक्ट है कि 6 पार्टी तो बन गए नेशनल पार्टी, कुछ पार्टी को नेशनल पार्टी से हटा भी दिया गया है, जैसे टीएमसी तृणमूल कांग्रेस हट गया, एनसीपी हट गया, Rashtrawadi Congress party, Communist Party of India भी हट गया, ठीक है, सीपीआई हट गया, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया हट गया, और सीपीआईएम है, समझ में आ रहा है, मार्क्स वाला पार्टी है और ये चला गया, तो इनको इनका दर्जा हटा दिया गया है और आम आदमी पार्टी को ये दर्जा दे दिया गया है। ई वाहन पॉलिसी 2024 में इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने पे जो आयात शुल्क है वो घटाकर कितना कर दिया गया है? आयात शुल्क घटाकर कितना कर दिया गया है? 25%, 15%, 45%, 65%। तो इसका आंसर होगा बी। दरअसल 15 मार्च 2024 को केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए एक नया, मतलब एक तरह से इंडिया को हब बनाने के लिए एक नया ई वाहन नीति, इलेक्ट्रिक व्हीकल नीति ये लेके आए हैं और ये इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करना चाहते हैं। इसके कारण इन्होंने बहुत सारी छूट दी है। इन्होंने कहा है कि कोई भी अगर इन्वेस्टर इलेक्ट्रिक व्हीकल सेक्शन में इन्वेस्ट करना चाहता है तो मिनिमम कितना, देखिए मिनिमम 4150 करोड़ रुपए उसे इन्वेस्ट करना होगा, मैक्सिमम की कोई सीमा नहीं है। और कंपनी जब इन्वेस्ट करेगी उसके 3 साल के अंदर उसको मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर देना होगा, ये भी फैक्ट है। और एक और कंडीशन लगाया गया है कि कोई भी कंपनी हो, देश की हो या बाहर की हो, कम से कम 35% जो गाड़ी का पार्ट्स होगा वो भारत के ही स्वदेशी मार्केट से यानी इंडियन मार्केट से लेना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ कुछ और टर्म्स एंड कंडीशन है, जैसे इस नीति में क्या कहा गया कि आप बाहर से भी गाड़ी को मंगवा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन मैक्सिमम 8000 ही इलेक्ट्रिक व्हीकल आप इंपोर्ट कर सकते हो। इसलिए और इंपोर्ट को प्रमोट करने के लिए सरकार ने 15% मतलब आयात जो शुल्क था इनका इंपोर्ट ड्यूटी, उसको कम करके 15% कर दिया है, यानी 35 लाख डॉलर तक की गाड़ी आप इस रेट पे मंगवा सकते हैं। ये फैक्ट है यहाँ पे। और कोशिश ये करना है हमारी सरकार का ये है कि जो मैन्युफैक्चर्ड है वो 5 साल के अंदर डीवीए को 50% तक पहुंचा दे। तो इसको लेकर ये किया गया है, जिसमें कुछ छूट और कुछ रियायतें दी गई है। देश के कितने जिले में हाल ही में it right campus खोला गया है? It right campus खोला गया है 100, 121, 24 या 18। 100, 121, 24 या 18। तो आंसर is a 100, 100, एक दो नहीं 100। ठीक है। अब हुआ ये कि इस 100 में यूपी के it right campus की संख्या सबसे अधिक है। और ये it right campus किसके लिए किया गया ये भी याद रखिएगा, जेलों के लिए। जेल के लिए 100 it right जेलों, 100 जेलों को it right campus का टैग दिया गया। और it right campus का टैग किसने दिया? फसाई ने दिया, FSSAI। अब इसको देखेंगे हम लोग। और it right campus का मतलब क्या होता है? मतलब वहां पे खाने को लेकर, खाने को स्टोर करने से लेकर खाना बनाना और खाना सर्व करने के दौरान हाइजीन मेंटेन किया जा रहा है। और इसमें सबसे ज्यादा जो स्टेट है जिसके जेलों को दर्जा दिया गया है वो है उत्तर प्रदेश। यूपी के जेल को सबसे अधिक दर्जा है, उसके बाद पंजाब का है और फिर बिहार का है। तो यूपी वाले भी याद कर लीजिए, उत्तर प्रदेश वाले भी याद कर लो कि यूपी के लिए दिया गया है, यूपी नंबर 1 पे है, पंजाब नंबर 2 पे है और बिहार नंबर 3 पे है। तो बिहार वाले भी याद कर लीजिए। क्लियर? तो इस तरह से it right campus, it right campus आपको याद रखना है। अब यहां पे it right campus का दर्जा किसके द्वारा दिया जाता है? वो दिया जाता है फसाई के द्वारा। ये फसाई क्या है? इसको कहा जाता है फूड सेफ्टी और ये सॉरी इसको कहा जाता है food security and safety authority of India.
ये जो फसाई है ये भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण कहा जाता है, और ये फसाई फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड एक्ट 2006 पर काम करता है। और इसके साथ ही यहाँ पे जो फसाई है इसका काम क्या है, जो फूड है उसमें हाइजीन मेंटेन करना, जो क्वालिटी लिखा है वो मेंटेन करना, और उसी का मॉनिटर ये 2008 से करते आ रहे हैं। तो ये है फसाई एक्ट। और ये कैसे करते हैं, तो फसाई एक्ट ही बनाया गया था 2006 में, जिसमें खाने पीने की चीज़ों के लिए जो साइंटिफिक स्टैंडर्ड है वो अप्लाई करने के लिए इसमें प्रोविजंस डाले गए थे। उसी आधार पर ये फसाई चेकआउट करती है सब चीज़। मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित भोजशाला विवाद का वैज्ञानिक, भोजशाला का वैज्ञानिक सर्वेक्षण होगा? भोजशाला ग्वालियर, उज्जैन, बैतूल और धार। तो इसका आंसर है डी। डी। देखिए इंदौर में, मध्य प्रदेश में इंदौर खंडपीठ है, बेंच है सुप्रीम हाई कोर्ट का वहां का। तो उन्होंने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी ASI, Indian archaeological जो डिपार्टमेंट है ना, सर्वे है, उसको ये जिम्मा दिया है। किसने? MP के इंदौर खंडपीठ ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ASI को कहा है कि आप जाके 800 साल पुराने धार जिले में जो भोजशाला परिसर है उसका आप उस पर रिसर्च कीजिए, मतलब उसे खोद खाद के निकालिए क्या है नहीं है, यानी आप उसको इस पर एक सर्वे कीजिए। एक्चुअली इसमें हुआ ये है कि ये जो भोजशाला है ना, भोजशाला में विवाद ये है कि ये 800 साल पुराना है, पहला फैक्ट। विवाद ये है कि हिंदू कहते हैं मेरा है, मुस्लिम कहता है मेरा है। अब ये मुस्लिम का पुराना इबादतगाह है जहां पे वो इबादत करते हैं, मतलब नमाज पढ़ते होंगे ये सब। अब 800 साल पुरानी इस पे हिंदू का कहना है कि नहीं, ये एक्चुअली वाग देवी जिसको देवी सरस्वती कहा जाता है, उनका ये जगह है। और 1934 में, ईयर क्या है, 1934 में इसका निर्माण किया गया था और यहां वाग देवी यानी देवी सरस्वती की प्रतिमा लगाई गई थी। लेकिन महमूद खिलजी द्वितीय के द्वारा 1456 में यहां इसको मस्जिद में बदल दिया गया, नमाज पढ़ने की अनुमति दे दी गई, ये सब चीजें हुई। और नमाज पढ़ने की अनुमति कब मिली है पता है? 1937 में। कब? ब्रिटिश सरकार जब थी। और ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, जो वाग्देवी देवी सरस्वती की प्रतिमा है वो लेके लंदन चले गए और आज वो ब्रिटिश म्यूजियम में है, जो भोजशाला परिसर में है, ऐसा दावा किया जा रहा है। तो अभी यहाँ पे क्या है कि लोग नमाज भी पढ़ते हैं, लेकिन जब बसंत पंचमी आता है, जिस दिन सरस्वती पूजा होती है, इस इलाके में धूमधाम से <coughs> मेला भी लगाया जाता है। 1951 में इस भोजशाला को नेशनल इंपॉर्टेंस यानी राष्ट्रीय स्मारक, नेशनल मॉन्यूमेंट घोषित कर दिया गया था। तो ये सारे फैक्ट्स इससे रिलेटेड है, तो याद रखिएगा। भोजशाला जो परिसर है वो धार जिले में है। ब्रू शरणार्थी को किस राज्य में बसाने के लिए समझौता किया गया है? किस राज्य में बसाया जाएगा, किस राज्य, कौन सा राज्य उनको जमीन दे रहा है? त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय या असम? तो आंसर is a, Tripura. दरअसल जैन 2024 में ही यह समझौता हुआ है ब्रू शरणार्थियों को जमीन देने का। हुआ क्या कि अमित शाह ने इंटरफेयर किया और त्रिपुरा और मिजोरम सरकार के बीच में एक समझौता हुआ है। उस समझौते के तहत मिजोरम के 35, देख लो, मिजोरम का जो लगभग 35,000 या उससे अधिक ब्रू रियांग शरणार्थी हैं, उनको परमानेंट त्रिपुरा राज्य में बसाया जाएगा और त्रिपुरा ने इसके लिए जमीन दिया है। इसके एवज में केंद्र सरकार ने क्या किया, केंद्र सरकार ने 6,600 करोड़ रुपए का आवंटन किया है, केंद्र सरकार ने किया है। अब इसमें क्या किया जाएगा, इसमें जितने भी ब्रू रियांग शरणार्थी हैं ना, उनका एक एफडी बनेगा, फिक्स डिपॉजिट बनेगा, और वो कितने का होगा, 4 लाख का होगा। तो एक तो ये बना। दूसरा, उनको 40 से 50 फीट का एक प्लॉट दिया जाएगा और 2 साल तक हर महीने 5,000 रुपए कैश दिया जाएगा, साथ में फ्री में राशन मिल ही रहा है। तो टोटल 6,600 करोड़ रुपए लॉट किए गए हैं, जिसमें 4 लाख का एफडी होगा, 40 से 50 फीट का घर दिया जाएगा और 5,000 रुपये पर महीने 2 साल तक दिया जाएगा विथ फ्री राशन। तो ये सारा यहाँ पे फैक्ट है जो अभी किया जा रहा है। और ये एक्चुअली में जो ब्रू समुदाय के जो ये रियांग शरणार्थी हैं वो कहाँ से हैं? ये है म्यांमार के, ठीक है, ये म्यांमार से बिलोंग करते हैं। कुछ बॉर्डर खुला है, वहाँ पे डिस्प्यूट था तो धीरे धीरे इलीगल तरीके से यहाँ आ गए। वहाँ के शान प्रांत के रहने वाले हैं। अब कई दशक पहले ही, दशक नहीं कह लो सदी पहले ही आके ये मिजोरम में रहने लगे। तो इनको क्या कहा जाता है, रियांग, इनको नाम दिया गया रियांग। अब ये जो है रियांग जो है वो त्रिपुरी के बाद त्रिपुरा की दूसरी बड़ी जनजाति बन गई, मिजोरम का सबसे बड़ा अल्पसंख्यक आदिवासी समूह बन गया। तो अब इसके लिए सरकार को तो कदम उठाना ही होगा, इसीलिए सरकार ने ये कदम उठाया है। तो ये इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है कि ब्रू और जो बहुसंख्यक मिजो समुदाय है ना, उसके बीच में अक्सर झड़प होता रहता है। सबसे खतरनाक वाला जो एक तरह से स्टार्टिंग हुआ था वो 1996 में हुआ था। तो ये चलता ही रहता है। और इसके कारण ब्रू जो थे वो मिजोरम मिजो के साथ जब झगड़ा होता था तो ब्रू में से बहुत सारे लोग वहां से शिफ्ट होके कहाँ चले गए, त्रिपुरा चले गए। तो अब ये मिजोरम और त्रिपुरा के बीच में क्लैश हो गया। तो खैर इसको शॉर्ट आउट कर दिया गया है। बाजार मूल्यांकन के मामले में, बाजार मूल्यांकन के मामले में भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बनी है? कोल इंडिया, एनटीपीसी, एसबीआई या एलआईसी? Answer is D, LIC. इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। दरअसल पहले एसबीआई था, ठीक है, अब एसबीआई इसको क्रॉस कर गया है कौन? एलआईसी। एलआईसी का जो मार्केट कैप है जैन में वो 5.8 लाख करोड़ पहुंच गया था और एसबीआई का 5.62 था। तो इस मामले में वो निकल गया क्योंकि उसकी शेयर की वैल्यू बढ़ गई थी। थिंक टैंक, ये क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन हो सकता था, इसको हमने ऑप्शन में डाल दिया है। Think tank centre for research on energy and clean air के द्वारा जारी रिपोर्ट में भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन है? भागलपुर, बर्नीहाट, मुंगेर या मुंबई? किसके द्वारा? Think tank centre for research on energy and clean air. अब आप में से तुरंत कहेंगे ए भागलपुर, बट ये नहीं है, ठीक है, आंसर is B. Bhagalpur जो है ना, वो जो स्विस का आईक्यू एयर वाला इंडेक्स है उसके अकॉर्डिंग भागलपुर है। आईक्यू एयर का इंडेक्स निकाला था ना, उसमें भागलपुर टाउन को दिया था। ये जो थिंक टैंक है इसने बर्नीहाट को दिया है। और ये बर्नीहाट कहाँ है? बर्नीहाट कहाँ है? बर्नीहाट है मेघालय में। तो मेघालय का जो बर्नीहाट शहर है उसको सबसे पॉल्यूटेड सिटी का दर्जा दिया है। दूसरे स्थान पर बेगूसराय है, कहाँ का? बिहार का। तीसरे स्थान पे कौन है? Greater Noida GN. Greater Noida कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का। तो यूपी वाले के लिए तीसरे नंबर पे, बिहार वाले के लिए दूसरे नंबर पे, दिल्ली 8वें पोजीशन पे है, चूंकि हमारा राजधानी है। ओवरऑल अगर 50 शहर में 18 तो अकेले बिहार का है, 8 हरियाणा के हैं, 8 राजस्थान के हैं, तो इस तरह से शहरों को दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा, बर्नीहाट जो बर्नीहाट है वो मेघालय का है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट current affairs में हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे।